तो चलिए आज हम बनाते हैं यमी यमी सैंडविचेस। ये देख के तो आपके मुंह में पानी आ ही गया होगा। तो इधर हम लेंगे cabbage, capsicum, onion, cucumber और green chillies. हमने सारी सब्जियों को छोटा छोटा चॉप कर लिया चॉपर से, बस पाँच मिनट लगते हैं। तो आप भी चॉपर यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो सब्जियों को काटते ही रह जाओगे। तो आपने देख लिया इतना छोटा छोटा हमने चॉप कर लिया। अब इसमें हम डाल रहे हैं मेयोनीज़। मेयोनीज़ अगर आप लोगों को ज़्यादा चीज़ी पसंद है, क्रीमी सा पसंद है तो काफ़ी सारी डाल दो, वरना दो तीन चम्मच इनफ है। बिल्कुल इधर फ्यू ड्रॉप्स हमने ये डाली है soya sauce की और एक से डेढ़ चम्मच हमने डाली है ketch. Ketch ज़्यादा मत डालना क्योंकि मेयोनीज़ भी मीठी मीठी सी होती है तो चटपटा टेस्ट नहीं आएगा। ऊपर से ये हम डाल रहे हैं oregano, chilli flakes, ये हम डाल रहे हैं आधी चम्मच नमक और अब इसमें हम डालेंगे chaat masala. आपको पता ही होगा, आप मुझे स्टार्टिंग से फॉलो कर रहे हो, मैं हर रेसिपी में chaat masala यूज़ करती हूँ, मुझे बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसका। और ये काले मिर्च, एग्जैक्ट क्वांटिटीज़ के लिए डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना। और फिर इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे सारे मसाले ताकि हर जगह अच्छे से इक्वल हो जाए। मैं अगर आपको बिल्कुल जेन्युइन रिव्यू बताऊं तो जब गेस्ट आए थे घर पे, मैंने ये सैंडविचेस बनाए थे और उन्होंने बोला कि ये बिल्कुल बाज़ार जैसे हैं, कोई कमी नहीं है, एक बारी ज़रूर ज़रूर बनाना, आप बाज़ार से लाना छोड़ दोगे। तो ये हमने लिए ब्रेड पीसेस, आप इसके साइड्स भी कट कर सकते हो। और फिर इसके बाद इसमें हम लगा रहे हैं हरी चटनी, नॉर्मल पुदीने वाली जो घर में अवेलेबल होती है, हम पीसते हैं वही है। उसके ऊपर ये हम लगा रहे हैं पेस्ट मेयोनीज़ का और जो हमने सब्जियों का बनाया था। अब हम दूसरी ब्रेड से इसको कवर कर देंगे बिल्कुल अच्छे से, आप देख सकते हैं। और इस पे हम लगा रहे हैं ketch. आप कोई और सॉस लगा सकते हो, शेजवान सॉस या मेयोनीज़ भी आप लगा सकते हो। और फिर उसके ऊपर हम डाल रहे हैं ये खीरा, प्याज। आप टमाटर भी लगा सकते हो, अगर टमाटर कुछ लोगों को पसंद नहीं है तो इधर स्किप कर दो। और फिर इसके ऊपर हम थोड़ा सा डाल रहे हैं फिर से chaat masala. Chaat masala से सच में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और ये फिर हमने फिर से ब्रेड को कवर कर दिया। अब इसको हम टोस्ट कर सकते हैं, तवे पे सेक सकते हैं या फिर हम ऐसे भी खा सकते हैं। और दूसरा ये सैंडविच मैंने ऐसे बनाया है, साइड्स कट कर लिए जैसे कि आप देख पा रहे हैं, और तीनों लेयर में हमने मिक्सचर लगा दिया।